सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और दबाइए बेल आइकन को हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको कच्चे आम के चौंका देने वाले फ़ायदों के बारे में बताएंगे। दोस्तों, गर्मियों के मौसम में आम खाना सब लोग पसंद करते हैं। इसे फलों का राजा भी कहा जाता है। पका और मीठा आम तो सब लोग पसंद करते हैं, लेकिन कच्ची कैरी को बहुत लोग, बहुत कम लोग ही खाते हैं, क्योंकि यह खाने में बहुत खट्टा होता है। कच्चे आम को नमक के साथ खाने से शरीर को कई फायदे होते हैं। इसमें विटामिन ए, सी और ई के अलावा कैल्शियम, फाइबर होता है, जिससे शरीर में पोषक तत्वों की कमी नहीं रहती। आइए जानते हैं कच्चे आम खाने से हमें कौन-कौन से फायदे होते हैं। नंबर एक दोस्तों, एसिडिटी। कच्चा आम खाने से पेट की कई समस्याएं दूर होती है। गर्मियों में अक्सर मसालेदार भोजन खाने की वजह से वजह से एसिडिटी हो जाती है। ऐसे में कच्चा आम खाने से हमें बहुत से लाभ होते हैं और एसिडिटी जैसी समस्या नहीं होती और भोजन भी आराम से पच जाता है। नंबर दो दोस्तों, रक्त प्रवाह। कच्चा आम में विटामिन सी होता है जो रक्त कोशिकाओं को लचीला बनाता है। इसे शरीर में खून का दौरा सही तरीके से चलता है। नंबर तीन दोस्तों, लीवर। कच्चा आम का सेवन करने से लीवर मजबूत होता है। जिन लोगों को लीवर की परेशानी है उन्हें कच्चा आम जरूर खाना चाहिए। नंबर चार दोस्तों, वजन। कच्चा आम खाने से वजन कम होता है। इसमें फाइबर से भरपूर मात, इसमें फाइबर भरपूर मात्रा में होती है जो शरीर की जमी अतिरिक्त चर्बी को घटाती है। धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करना और हमारे चैनल health online को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आगे आने वाले वीडियो आप तक पहुंच सके।